हलो व्यूवर्स रसोई का आनन चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए मटर की कचोरी की रेस्पी लेके आई हूँ अभी सीजन के मटर आए हुए हैं तो आप इसे ज़रूर बनाईए और ये खाने में बहुत टेस्टी बनती हैं सबसे पहले मैं डेट कप मैदा लूँगी उसमें आधा चम्मश नमक डाल रही हूँ और आधा चम्मक अजवाइन को हाथ से क्रश करके डाल रही हूँ इसे हम मिक्स कर लेंगे मैदे में अच्छी तरह से विवर्स अगर मेरी रेस्पीज आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज लाइक शेर और सबस्ट्राइब करिए अब इसके अंदर मैं वन फोर्थ कप आईल डाल रही हूँ मोहिन के लिए ड्राइ इंग्रीडियन्स में आईल को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जैसे ही ये इसके अंदर इस तरह से जूडने लगे तो इसका मतलब है कि हमारा मोहिन एकदम परफेक्ट है अच्छी तरह से मोहिन को मैदे में मिक्स करने के बाद हलके कुनकुने पानी से थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हमें डौ लगाना है आटा हमें बहुत टाइट नहीं लगाना है थोड़ा सॉफ्ट डो ही लगाना है हमें कचोरी के लिए ये देखे जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरह का आटा लगाने के बाद हम इसे ढख कर रख देंगे कम से कम आदे घंटे के लिए तब तक हम सुखे मसाले रोस्ट कर लेते हैं पैन को मैंने हलकी हीट पर रखा है इसमें एक चमद जीरा डाला है एक चमद सौंफ और एक चमद साबु धनिया डाल रही हूँ मैं इसे बिल्कुल हलकी आच पर दो मिनिट में बहुत हलकी आच पर इसे भूनना है तो इसके अंदर से बहुत अच्छी खुश्बू आने लग जाएगी जैसे ही ये थोड़ा ठंडा होगा इसको मिक्सी के जार में डाल कर पीस लेंगे इसका हमें बहुत भारिक पौटर नहीं बनाना है इसे हमें थोड़ा दरदरा ही पीसना है जैसा कि आप देख रहे हैं अब मैं दो कप मटर लूँगी इसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और फूट प्रोसेसर में डाल कर मैं इसको बारिक चौप कर रही हूँ ये देखे हमें इस तरह का दरदरा ही चाहिए मटर मिक्सी में डाल के हमें पीसना नहीं है हमें इसकी पेस्ट नहीं चाहिए अब एक पैन में मैं दो टेबल स्पून ओयल डालूँगी ओयल के अंदर मैं एक प्याज को बारिक काट के डाल रही हूँ कप के हिसाब से ये आधा कप प्याज है हलकी फ्लेम पर मैं इसे हलका सा कलर चेंज होने तक इसको भून लूँगी जैसे प्याज का थोड़ा कलर चेंज होगा मैं इसके अंदर एक चमच नमक डाल दूँगी नमक डालने से प्याज अपना पानी रिलीज करेगा और उससे ये भुन भी जाएगा और इसके पानी को हम अच्छी तरह से ड्राइ कर देंगे उसके बाद मैं इसमें डे दिंच अत्रक के टुक्रे को क्रश करके डाल रही हूँ इसको भी मैं प्याज के साथ भून लूँगी और दो बारिक काटके हरी मिर्ची डाल रही हूँ मैं इसका हरी मिर्ची का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है इसको भुनने के बाद जो हमने जीरा, सौफ और धनियां का दरदरा पाउडर पीसा था वो इसके अंदर डाल के मिला देंगे और बाकी के सुखे मसाले भी इसी टाइम में हम इसके अंदर डाल देंगे मैं आधा चमच काला नमक डाल रही हूँ एक चमच चाट मसाला डाल रही हूँ आधा चमच हल्दी पाउडर डाला है एक चमच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है और आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और आधा चम्मच हिंग पाउडर डालके मैं सब मसालों को इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी अगर आपको थोड़ा खटा ज़्यादा पसंद है तो आप इस स्टेज पर आधी निम्बू का रस भी डाल सकते हैं और चौप किये हुए मतर इसके अंदर मैं डाल दूँगी और सब मसालों के साथ अच्छी तरह से इसको कममाईन कर लूँगी अच्छी तरह से मिल जाने के बाद दो चम्मच पानी डालके मैं इसे दो मिनिट के लिए ढख के पकाऊंगी जिससे की मतर के अंदर मसालों का भी सब फ्लेवर आ जाए और वो थोड़े भून भी जाए अब इस स्टेज पर मैं दो चम्मच भुना हुआ बेसन डाल रही हूँ भुना हुआ बेसन डालने का ये रीजन होता है जालेंगे तो ये बहुत जल्दी सब चीजों के अंदर कमबाइन हो जाएगा और हमें जादा भूना नहीं पड़ेगा अब मैं वन फोर्थ कप फ्रेश धनिये को काट के डालूंगी और मिक्स्चर को ठंडा करने के बाद इस तरह से मैं रोल बना लूंगी मिक्स्चर के जो हम मैदे की लोई के अंदर भर कर इसकी कचोरी बनाएंगे तो हमें ये एकदम इवन साइज के सब मिल जाएंगे आटा हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से बन के तयार हुआ है इसकी हम रोटी के जितनी जितनी लोई लेते हैं उस साइज की मैं लोई ले रही हूँ और किनारों से इस तरह से इसको पतला कर लेना है और बीच से मोटा ही रहने देना है इस तरह से एक एक रोल को इसके अंदर में रखते जाओंगी और दोनों तरफ से इस तरह से जॉइन करते हुए मैं इस तरह से इसको कंबाइन कर दूँगी डौ हमारा बहुत अच्छा बनके तयार हुआ है देखे बिल्कुल भी हमारा कहीं से फटा नहीं है आटा और बहुत अच्छा और सौफ बनके तयार हुआ है अब इस तरह से हाथ से ही दबाते हुए हमें इसे थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे इसे हमें बेलना नहीं है इस तरह से मैंने सब कचोरी को दबाके तयार कर लिया है अब मैं मुंगफली का तेल लूँगी एक कड़ाई में और उसको लो टू मीडियम हें फ्लेम पर ऑईल को गरम करके इस तरह से बहुत स्मूदली धीरे धीरे हमें इसके अंदर कचोरी को डालना है पूरी कचोरी को सिखने में कम से कम 15 मिनिट लगेंगे और फ्लेम को बिलकुल लो रखना है जब हमारी कचोरी इस तरह से फूल जाएगी तो इसके उपर हम थोड़ा थोड़ा गरम तेल डालेंगे पहले हमें कचोरी को बिलकुल छेड़ना नहीं है यह धीरे धीरे अपने आप ओल के उपर आएगी और फूल जाएगी 15 मिनिट में हमारी एकदम क्रिस्प कचोरी बनकर तयार है जैसा कि आप देख रहे हैं फ्लेम को बिलकुल फास्ट नहीं करना है नहीं तो हमारी कचोरी उपर से रेड हो जाएगी क्रिस्पी हो जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी यह हमारी प्रॉपर कचोरी बनकर तयार है अब बाकी की कचोरी को भी मैं इसी तरह से बिलकुल सॉफ्टली ओल के अंदर डाल कर बना लूँगी इसको मैं हरी धनी और पुदीने की चत्नी और इमली की चत्नी के साथ सर्फ करेंगे और बहुत कड़क हमारी कचोरी बनकर तयार है यह देखिए मैं आपको काटके भी दिखाती हूँ बहुत अच्छी इसकी फिलिंग हुई है इस स्ट्रीट फूट को आप घर में बनाईए खाईए और इसका आनन्द लीजिए